Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat Education. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को bsc_agriculture_5th semester की एक विषय protected cultivation and secondary agriculture AG 505 का पहला लेक्चर कराने वाला हूं। ठीक है, सब्जेक्ट का नाम है protected cultivation and secondary agriculture, जिसका सब्जेक्ट कोड है AG 505 और इसे हिंदी में इस सब्जेक्ट का नाम है संरक्षित खेती एवं सहायक कृषि। ठीक है, संरक्षित खेती एवं सहायक कृषि। तो इसका हम लोग पहला लेक्चर देख रहे हैं और इसके पहले मैंने आप लोगों को AG 501 का चार लेक्चर करा दिया। यदि आप लोगों ने नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, आप लोग जाकर उसको देख लीजिएगा। और इस चैनल पर bsc_agriculture_5th semester के सभी विषय की तैयारी कराई जा रही है, तो यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। और यदि आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर भी दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, लेक्चर पहला है जिसका टाइटल है Greenhouse Technology, इसका introduction, type of green house, plant response to green house for cooling and heating purpose. ठीक है, greenhouse technology introduction, type of green house, plant response to green house for cooling and heating purpose. ठीक है, तो इसके बारे में हम लोग आज की इस वीडियो में देखेंगे और बहुत ही अच्छे से आप लोगों को समझ भी आ जाएगा जो भी मैं बताऊंगा आप लोगों को। ठीक है, तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले इसका Introduction देख लेते हैं। तो हरित गृह प्रौद्योगिकी एक प्रौद्योगिकी, एक टेक्नोलॉजी है जिसका उद्देश्य वनस्पतिगत उत्पादन को वातावरणीय प्रतिस्पर्धा से सुरक्षित रखना है। अच्छा, एक बात पहले आप लोग ये बताइए कि क्या आप लोग जानते हैं कि ग्रीन हाउस क्या होता है? ग्रीन हाउस में क्या किया जाता है? ग्रीन हाउस में सब्जी उगाया जाता है, ठीक है, सबको पता है। जैसे देखिए ग्रीन हाउस जो होता है उसमें हम लोग किसी भी क्लाइमेट को अपने आप बना सकते हैं टेक्नोलॉजी के माध्यम से। ठीक है, जैसे मान लीजिए इस टाइम गर्मी का मौसम ना, हम लोग चाहेंगे तो उसमें ग्रीन हाउस में अपना सर्दी का मौसम बनाकर, मतलब ठंडा मौसम करके उसमें फसल का उत्पादन कर सकते हैं। इसमें हम लोग गर्मी के समय मटर का उत्पादन कर सकते हैं, जो कि मटर क्या है, ठंडी की फसल है, लेकिन उसको हम लोग गर्मी में पैदा कर सकते हैं, वो उगा सकते हैं। मतलब वहाँ पर अपने अनुकूल वातावरण को हम बना सकते हैं। जिस, जिस प्रकार से पौधे के लिए अनुकूल वातावरण होगा उस प्रकार से हम वातावरण वहाँ पर तैयार कर सकते हैं ग्रीन हाउस में। ठीक है, तो यही होता है। चलिए देखते हैं अब। तो हरित गृह प्रौद्योगिकी एक प्रौद्योगिकी, एक टेक्नोलॉजी है जिसका उद्देश्य वनस्पतिगत उत्पादन को वातावरणीय प्रतिस्पर्धा से सुरक्षित रखना है। जो वातावरणीय प्रतिस्पर्धा है उससे क्या करना है, सुरक्षित रखना है, जिससे किसान बाहरी मौसम और अनुकूलन के प्रति निर्भर नहीं होता है। जब किसान अपने से अपना अपने अनुकूल वातावरण तैयार कर लेगा तो वह बाहरी अनुकूलन के प्रति निर्भर नहीं रहता है। ठीक है, और वनस्पतिगत उत्पादन की वृद्धि होती है। हरित गृह प्रौद्योगिकी में वनस्पतिगत उत्पादन को अस्थायीता, गुणवत्ता और मात्रा में वृद्धि देने के लिए वातावरण को नियंत्रित करने के लिए विशेष ढंग से डिजाइन किया जाता है। ठीक है, तो क्या बोल रहा है कि हरित गृह प्रौद्योगिकी एक टेक्नोलॉजी है जिसका उद्देश्य वनस्पतिगत उत्पादन को वातावरणीय प्रतिस्पर्धा से सुरक्षित रखना है, जिससे किसान बाहरी मौसम और अनुकूलन के प्रति निर्भर नहीं होता है और वनस्पतिगत उत्पादन की वृद्धि होती है। हरित गृह प्रौद्योगिकी में वनस्पतिगत उत्पादन को अस्थायीता, गुणवत्ता और मात्रा में वृद्धि देने के लिए वातावरण को नियंत्रित करने के लिए विशेष ढंग से डिजाइन किया जाता है। वातावरण को नियंत्रित करने के लिए क्या किया जाता है? विशेष ढंग से डिजाइन किया जाता है। तो यह था इसका थोड़ा सा Introduction जो कि हम लोगों ने देखा। देखिए थोड़ा सा देखेंगे, छोटा सा देखेंगे, लेकिन ऐसा देखेंगे कि समझ में आना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हरित गृह प्रौद्योगिकी की मुख्य विशेषताएं। तो हरित गृह प्रौद्योगिकी की मुख्य विशेषताएं शामिल होती है, इसमें पहला कवरिंग नेट। तो हरित घर प्रौद्योगिकी में कवरिंग नेट या प्लास्टिक सीट का यूज किया जाता है, जो सूर्य के अल्फा, बीटा और गामा अल्फा किरणों को पास करने के लिए बनाया जाता है, जो पौधे के लिए आवश्यक होते हैं, ठीक है। देखिए जो ग्रीन हाउस होता है वहां पर कवरिंग नेट लगा होता है या प्लास्टिक का सीट लगा होता है, जो सूर्य के अल्फा, बीटा और गामा किरणों को पास करने के लिए बनाया जाता है, जो पौधे के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं। दूसरा पॉइंट है वायुमंडल, वेंटिलेशन। तो हरित गृह में वायुमंडल की सुविधा होती है, जिससे वनस्पतियों को निर्भर अंदर बाहर के मौसम की स्थितियों के अनुसार वायुमंडल प्राप्त होता है, ठीक है। तो वायुमंडल दूसरा पॉइंट है, इसकी हम लोग विशेषता देख रहे हैं किसकी, ग्रीन हाउस की। तो हरित गृह में वायुमंडल की सुविधा होती है, जिससे वनस्पतियों को निर्भर अंदर और बाहर के मौसम की स्थितियों के अनुसार वायुमंडल प्राप्त होता रहता है। अगला पॉइंट है गर्मी कंट्रोल, टेम्परेचर कंट्रोल। तो हरित गृह में गर्मी को नियंत्रित करने के लिए तापमापी उपकरण और तापक प्रणालियों का यूज किया जाता है, जिससे वनस्पतिगत विकास की अच्छी तरह से देखभाल की जा सकती है, ठीक है। तो हरित घर में गर्मी को नियंत्रित करने के लिए तापमापी उपकरण और तापक प्रणालियों का यूज किया जाता है, जिससे वनस्पतिगत विकास की अच्छी तरह से देखभाल की जा सकती है। अगला पॉइंट है आपूर्ति प्रबंधन। आपूर्ति प्रबंधन या सप्लाई मैनेजमेंट। तो हरित घर प्रौद्योगिकी में पानी, खाद्य और अन्य संसाधनों की आपूर्ति को प्रबंधित करने के लिए टेक्नोलॉजियों का यूज किया जाता है, ठीक है। तो देखिए ये सब हम लोग Introduction में ही सब देख रहे हैं। चलिए आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है प्राकृतिक प्रदूषण नियंत्रण, नेचुरल पेस्ट कंट्रोल क्या होता है। देखिए पेस्ट क्या होता है आप लोग जानते हैं, फर्स्ट में पढ़े, सेकंड, थर्ड, फोर्थ सभी सेमेस्टर में पढ़े हैं कि पेस्ट क्या होता है। कोई भी जीवित जीव जो मनुष्य को आते खाने पहुंचाता है उसे पेस्ट कहते हैं। तो प्राकृतिक प्रदूषण नियंत्रण या नेचुरल पेस्ट कंट्रोल। तो कुछ हरित घर प्रौद्योगिकियों वनस्पतियों को कीटाणु और कीटों से बचाने के लिए प्राकृतिक तरीकों का यूज किया जाता है, ठीक है। तो जो हमारे हरित गृह होते हैं, ग्रीन हाउस होते हैं, उनको कुछ कीटों और कीटाणुओं से बचाने के लिए प्राकृतिक तरीकों का यूज किया जाता है, जैसे कि गैर कीटनाशक प्राणियों को प्राकृतिक शत्रुओं के रूप में यूज किया जाता है। ऐसे शत्रुओं को वहाँ पर जैसे जैविक कंट्रोल किया जाता है तो वहाँ पर जैविक कंट्रोल का यूज किया जाता है। यही समझ लीजिए आप लोग सीधे। तो इतना सब देखने के बाद हम लोग क्या निष्कर्ष निकल के आया, चले निष्कर्ष देखते हैं। सभी पॉइंट देखने के बाद हम लोग निष्कर्ष जरूर देखेंगे। तो इसका निष्कर्ष यह निकल कर आया कि हरित घर प्रौद्योगिकी का उपयोग विभिन्न जलवायु और भूमि संसाधनों में होता है, जैसे कि फलों, सब्जी, फूलों और अन्य पौधे के विकास और पैदा करने के लिए यह उत्पादकता को बढ़ावा देता है और जलवायु परिवर्तन के प्रति किसानों को सुरक्षित को बढ़ावा देता है। ठीक है, तो जो देखिए ग्रीन हाउस गैस होता है उसमें फल, सब्जी, फूल और अन्य पौधे के विकास होते हैं और उनको पैदा किया जाता है। यह उत्पादकता को बढ़ावा देता है और जलवायु परिवर्तन के प्रति किसानों की सुरक्षितता को बढ़ावा देता है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं type of green house, green house का प्रकार। तो सबसे पहले देखेंगे आकार के आधार पर ग्रीन हाउस का प्रकार। ठीक है, आकार के आधार पर तो हरित घरों का आकार उनके उद्देश्य और प्रयोग के आधार पर बदल सकता है, जो निम्नलिखित है, जिसमें पहला है छोटे हरित गृह, स्मॉल ग्रीन हाउस। तो देखिए एक होता है छोटा ग्रीन हाउस, एक होता है मध्यम मीडियम ग्रीन हाउस, एक होता है लॉन्ग। तो सबके बारे में देखेंगे तो पहला होता है छोटा हरित गृह या स्मॉल ग्रीन हाउस, जिसको हम लोग किसके आधार पर देख रहे हैं, आकार के आधार पर। तो छोटे हरित घर आमतौर पर किसानों और उद्योगियों द्वारा छोटे आकार में उपयोग किए जाते हैं। इनका आकार आमतौर पर 100 से 500 वर्ग मीटर के बीच होता है। कितना वर्ग मीटर के बीच होता है? 100 से 500 वर्ग मीटर के बीच होता है। छोटे हरित गृह के उद्देश्य से छोटी स्केल पर वनस्पतिगत उत्पादन करना होता है और यह खास करके अधिकांश सब्जियों और फूलों के लिए प्रयुक्त होता है। तो जो छोटा हरित गृह होता है यह 500 से 100 से 500 वर्ग मीटर के बीच होता है। इसका उपयोग ज्यादातर फूलों और सब्जियों के उत्पादन के लिए किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला है मध्यम हरित गृह, मीडियम ग्रीन हाउस। तो मीडियम ग्रीन हाउस क्या होता है? तो मध्यम हरित गृह का आकार छोटे से अधिक होता है, आमतौर पर 500 से 2000 वर्ग मीटर के बीच होता है। ठीक है, जो स्मॉल वाला था वह 100 से 500 वर्ग मीटर के बीच, और जो मध्यम वाला है 500 से 2000 वर्ग मीटर के बीच होता है। इसका प्रयोग मध्यम स्केल पर उद्योगियों और किसानों द्वारा किया जाता है और इनमें विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों के लिए उपयुक्त स्थान होता है, जैसे कि फूल, सब्जियां और अन्य पौधे का विकास और पैदा करने के लिए इसमें वातावरण तैयार किया जाता है। ठीक है, कि इसमें मीडियम ग्रीन हाउस है। तो मीडियम ग्रीन हाउस होता है, इसका आकार 500 से 2000 वर्ग मीटर के बीच होता है। इसका प्रयोग मध्यम स्केल पर उद्योगियों और किसानों द्वारा किया जाता है। इसमें फूल, सब्जी और अन्य पौधे का विकास भी किया जा सकता है, जो कि मध्यम ग्रीन हाउस है। और स्मॉल वाले में सिर्फ सब्जी और फूल का यूज किया जा सकता है। आगे चलिए देखते हैं बड़े हरित गृह, लार्ज ग्रीन हाउस। तो लार्ज ग्रीन हाउस क्या होता है? तो बड़े हरित घर का आकार अधिक होता है और इनका प्रयोग वनस्पतिगत उत्पादन के बड़े स्केल पर किया जाता है। ठीक है, देखिए जो ग्रीन हाउस का स्मॉल वाला था, स्मॉल ग्रीन हाउस, उसका सिर्फ फूल और सब्जी के लिए किया जाता है और बहुत छोटे स्तर पर किया जाता है। जो मध्यम वाला था उसका फूल, सब्जी और पौधे के उत्पादन के लिए किया जाता था, वो अभी ज़्यादा बड़े स्तर पर नहीं किया जाता, मीडियम स्तर पर किया जाता है। लेकिन जो लॉन्ग वाला होता है, लार्ज ग्रीन हाउस होता है, यह बड़े स्तर पर इस पे वनस्पतियों और सब्जियों का उत्पादन किया जाता है। चलिए देखते हैं। तो बड़े हरित घर का आकार अधिक होता है और इसका प्रयोग वनस्पतिगत उत्पादन के बड़े स्केल पर किया जाता है। इनका आकार आमतौर पर 2000 वर्ग मीटर से अधिक होता है। जो लार्ज ग्रीन हाउस होते हैं, इनका आकार जो होता है वह 2000 वर्ग मीटर से अधिक होता है और वनस्पतिगत उत्पादन के लिए बड़े पैमाने पर प्रयुक्त होता है। बड़े हरित घर विभिन्न प्रकार के वनस्पतियों को विकसित करने और प्राप्त करने के लिए उद्देश्य से उपयोगी होते हैं, जैसे कि बड़े पैमाने पर सब्जी, फूल या तड़े क्षेत्र के लिए ये सबसे उपयोगी होता है। ठीक है, लार्ज ग्रीन हाउस। तो लार्ज ग्रीन हाउस का आकार 2000 वर्ग मीटर से अधिक होता है, याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं मल्टी स्पैन हरित घर, मल्टी स्पैन ग्रीन हाउस। तो यह प्रकार के हरित घर या इस प्रकार के हरित गृह कई खांचों के साथ होते हैं और व्यापारिक उपयोग के लिए सबसे बड़े स्केल पर प्रयुक्त होते हैं। ठीक है, इस प्रकार के जो मल्टी स्पैन हरित गृह होते हैं, यह घर कई खांचों के साथ होते हैं और व्यापारिक उपयोग के लिए सबसे बड़े स्केल पर प्रयुक्त होते हैं। इनमें संयुक्त वनस्पतिगत उत्पादन के लिए बड़े पैमाने पर खेती की जाती है, जैसे कि व्यापारिक सब्जी और फूल। ठीक है, तो इसका निष्कर्ष यही निकल के आया कि इन हरित घरों के आकारों का चयन उपयोगकर्ताओं के उद्देश्य, बजट और वनस्पतिगत विकास की आवश्यकताओं के आधार पर किया जाता है। ठीक है, ये जो मैंने आप लोगों को चार हरित गृह बताई, small medium, small medium large, ठीक है, और एक मैंने बताया आप लोगों को, इन सभी का जो आकार है, आकार का चयन उपयोगकर्ताओं के उद्देश्य, बजट और वनस्पति विकास की आवश्यकताओं के आधार पर किया जाता है। चलिए अब देखते हैं बेस्ड ऑन यूज्ड, उपयोग के आधार पर उसका टाइप या वर्गीकरण। तो हरित घर के विभिन्न प्रकार उद्देश्यों और आवश्यकताओं के आधार पर उपयोग किए जाते हैं, जो वनस्पतिगत विकास और उत्पादन को पूरा करने में मदद करते हैं, जिनमें से कुछ मुख्य हरित घर निम्नलिखित हैं, जिसमें पहला है वनस्पतिगत उत्पादन के लिए सामान्य हरित गृह, ठीक है, कन्वेंशियल ग्रीन हाउस। तो यह सबसे प्रसिद्ध और सामान्य प्रकार का हरित गृह होता है, जिसका उपयोग वनस्पतिगत विकास, पौधों की पैदावार और फूलों के उत्पादन के लिए किया जाता है। इनमें ब्यू आई फ्लॉक्स, कागज या प्लास्टिक शीट से बनी खांचा होती है, जिसमें वायुमंडल, तापमापी उपकरण और सूर्य प्रकाश की रोशनी के साथ संयुक्त उपयोग के लिए वनस्पतियों को सुरक्षित रखने के लिए नियंत्रण किया जाता है। ठीक है, तो यह पहला था वनस्पतिगत उत्पादन के लिए सामान्य हरित कन्वेंशियल ग्रीन हाउस, जो कि हम लोग देख रहे हैं उपयोग के आधार पर। ठीक है, तो यह जो है कन्वेंशनल ग्रीन हाउस यह सबसे प्रसिद्ध और सामान्य प्रकार का हरित गृह होता है, जिसका यूज वनस्पतिगत विकास, पौधों की पैदावार और फूलों के उत्पादन के लिए किया जाता है। इसमें व्यू आई फ्लाक्स, कागज या प्लास्टिक शीट से बनी खांचा होती है, जिसमें वायुमंडल, तापमापी उपकरण और सूर्य के प्रकाश की रोशनी के साथ संयुक्त उपयोग के लिए वनस्पतियों को सुरक्षित रखने के लिए नियंत्रण किया जाता है इसको। अगली अगला देखते हैं नेट हरित घर या नेट हाउस।
ठीक है, नेट ग्रीन हाउस। तो नेट ग्रीन हाउस में वनस्पतिगत विकास को नेट से ढका जाता है। नेट मतलब क्या होता है, जाल होता है, तो जाल से ढका जाता है, जिसमें डायरेक्ट सूर्य किरणों का प्रयोग नहीं होता है, लेकिन वायुमंडलन और तापमापी उपकरणों का यूज होता है। यहाँ पर वनस्पतियों को अत्यधिक गर्मी से सुरक्षित रखने के लिए नेट का यूज किया जाता है, खास करके जलवायु क्षेत्रों में इसका यूज किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला पॉइंट हाइड्रोपोनिक हरितगृह। तो हाइड्रोपोनिक ग्रीन हाउस, तो इस प्रकार का ग्रीन हाउस वनस्पतियों को मिट्टी के बजाय पानी में विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है। ठीक है, देखिए जो हम लोग उपयोग के आधार पर देख रहे हैं तो हाइड्रोपोनिक जो ग्रीन हाउस होता है इसको पानी में डिजाइन किया जाता है, इसको पानी में बनाया जाता है। इसमें वनस्पतियों को पानी, पोषण तत्व और वायुमंडल की अच्छी तरह से प्रबंधित किया जाता है। हाइड्रोपोनिक हरित घर जल संचालन और खाद्य पैदावार के उद्देश्यों के लिए विशेष रूप से उपयोगी होता है। ठीक है, अगला है शेड हाउस। शेड हाउस, तो शेड हाउस वनस्पतियों को उचित प्रकार से ढकने वाले टोन के खांचों में विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है। शेड हाउस वनस्पतियों को उचित प्रकार से ढकने वाले टोन के खांचों में विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है, जिससे वनस्पतियों को सूर्य की गर्मी से सुरक्षित रखा जा सकता है, जिससे वनस्पतियों को सूर्य की गर्मी से सुरक्षित रखा जा सकता है, लेकिन सूर्य की रोशनी को पहुंचने दिया जाता है। ठीक है, लेकिन जो वहां पर सूर्य की रोशनी होता है उसको भी पहुंचने दिया जाता है शेड हाउस में। ठीक है, तो यह था शेड हाउस। चलिए आगे चलते हैं। अगला है vertigo house, vertical green house. तो वर्टिगो हाउस में वनस्पतियों को सीढ़ियों और ऊंचाइयों पर विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है। ठीक है, जो वर्टिकल ग्रीन हाउस होता है इसमें जो वनस्पति होती है उनको सीढ़ियों और ऊंचाइयों पर विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है, जिससे यथासंभव वनस्पतियों की उच्चतम उपयोगिताओं, उपयोगिता जो है वह प्राप्त की जा सकती है। इस प्रकार का हरित गृह आकार कम जगह पर अधिक वनस्पति के उत्पादन करने के उद्देश्य से डिजाइन किया जाता है। ठीक है, जो देखिए वर्टिकल ग्रीन हाउस होता है इसका, इसको वन, इसमें वनस्पतियों को सीढ़ियों और ऊंचाइयों पर विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है, जिससे यथासंभव वनस्पतियों को उच्चतम उपयोगिता प्राप्त की जाती है। ठीक है, मतलब ज्यादा उससे उत्पादन प्राप्त करता है। इस प्रकार का हरित गृह जो होता है वह कम आकार का, कम जगह पर अधिक वानस्पतिगत उत्पादन करने से, करने के उद्देश्य से डिजाइन किया जाता है। अगला है पॉली हाउस। तो पॉली हाउस क्या है? तो पॉली हाउस प्लास्टिक सीटों से बनी खांचों में वनस्पतियों को विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है। पॉली हाउस प्लास्टिक सीटों से बनी खांचों में वनस्पतियों को विकसित करने के लिए किया जाता है, जिससे तापमापी और वायुमंडल प्रणालियों हो, वायुमंडल प्रणालियां होती हैं और इसका उद्देश्य वनस्पतिगत विकास को सुरक्षित रखना होता है। खास करके ठंडी और उचित ठंडी और उचित तापमान के दौरान इसका यूज किया जाता है। किसका? पॉली हाउस का। तो हम लोगों ने कुल छह पॉइंट देखा उपयोग के आधार पर, जिसका निष्कर्ष क्या निकल के आया कि इन विभिन्न प्रकार के हरित घरों का उपयोग खेती और उत्पादन के विभिन्न प्रकार के पौधों के लिए किया जाता है। यह वनस्पतिगत विकास को सुरक्षित और नियंत्रित वातावरण प्रबंधित करने में मदद करता है। चलिए अब देखेंगे अगला पॉइंट, बेस्ड ऑन कंस्ट्रक्शन, निर्माण के आधार पर। निर्माण के आधार पर इसका वर्गीकरण किसका, ग्रीन हाउस का। तो हरित गृह के निर्माण के विभिन्न प्रकार हो सकते हैं जो वनस्पतिगत विकास की आवश्यकताओं, बजट और तकनीकी विशेषताओं पर निर्भर करते हैं, जिनमें से कुछ निम्नलिखित हैं। ठीक है, तो पहला है पॉलीथीन फिल्म हरित गृह, पॉलीथीन फिल्म ग्रीन हाउस। यह सबसे सामान्य प्रकार का हरित गृह होता है जिसमें पॉलीथीन फिल्म, जो पॉलीथीन फिल्म मतलब एक प्रकार की क्या होता है, प्लास्टिक की सीट होती है। जैसे पुराने जमाने में जब फोटो था तो उसको बोलते हैं निगेटिव बोला जाता था शायद उसको, और उसको फिल्म के नाम से जाना जाता था। ठीक है, तो यह क्या थी, एक प्लास्टिक की लेयर थी, तो वैसे यह भी एक प्लास्टिक की सीट होती है, क्या, पॉलीथीन फिल्म। तो यह सबसे सामान्य प्रकार का हरित गृह होता है जिसमें पॉलीथीन फिल्म या एक प्रकार की प्लास्टिक की सीट का यूज होता है। यह फिल्म सस्ती होती है और आसानी से डिजाइन किया जा सकता है, लेकिन इसका तापमान और वायुमंडल नियंत्रण संभालने में सीमित होता है। ठीक है, लेकिन यह जो होती है कौन सी पॉलीथीन फिल्म, यह तापमान और वायुमंडल को संभालने के लिए सीमित होता है, मतलब ज़्यादा तापमंडल और तापमान और वायुमंडल को नहीं संभाल सकता। अगला पॉइंट है पॉलीकार्बोनेट हरित गृह, पॉलीकार्बोनेट ग्रीन हाउस। तो इस प्रकार के ग्रीन हाउस में पॉलीकार्बोनेट शीटों का यूज होता है जो अधिक दुर्बल होती है और तापमान को अधिक संयुक्त तरीके से नियंत्रित करने में मदद करती है। पॉलीकार्बोनेट ग्रीन हाउस क्या होता है, पॉलीकार्बोनेट शीट का, पॉलीकार्बोनेट हाउस को बनाने में पॉलीकार्बोनेट शीट का यूज किया जाता है जो अधिक दुर्बल होती है, कमजोर होती है और तापमान को अधिक संयुक्त तरीके से नियंत्रित करने में मदद करती है। इसके निर्माण में अधिक लागत आती है। ठीक है, पॉलीकार्बोनेट हरित गृह को के निर्माण में अधिक लागत आती है, लेकिन यह दीर्घकालिक उपयोग के लिए अधिक उपयुक्त हो सकता है। ठीक है, लेकिन इसका यूज जो होता है लंबे समय तक किया जा सकता है। लेकिन जो इसके पहले हम लोगों ने देखा फिल्म वाला, पॉलीथीन फिल्म वाला, यह देखिए एक बार यूज करेंगे फिर दोबारा यूज नहीं होता है, लेकिन पॉलीकार्बोनेट को लंबे समय तक यूज किया जा सकता है। इसके वजह से इसमें थोड़ा सा लागत भी अधिक आता है। चलिए आगे देखते हैं ग्लास हरित घर, ग्लास ग्रीन हाउस। तो यह हरित घर ग्लास से बना होता है। ग्लास मतलब कांच, कांच मतलब देखे होंगे आप लोग, उसका बना होता है। ठीक है, जिससे वनस्पतियों को अधिक सूर्य की किरणों की उपलब्धता मिलती है। तो ग्लास ग्रीन हाउस ग्लास से बना होता है जिससे वनस्पतियों को अधिक सूर्य किरणों की उपलब्धता होती है। इसका निर्माण और रख रखाव लागत मुक्त नहीं होता है और इसका तापमान और वायुमंडलन नियंत्रण करने के लिए अधिक प्रयास करने होते हैं। ठीक है, अगला है नेट हरित गृह, या नेट ग्रीन हाउस। तो नेट ग्रीन हाउस वनस्पति विकास को अलौकिक प्राकृतिक परिस्थितियों से सुरक्षित रखने के लिए नेट से ढका जाता है। इसका निर्माण सस्ता होता है और यह गैर क्लाइमेट कंट्रोल अवस्थाओं में उपयोग किया जाता है। ठीक है, इसका यूज गैर क्लाइमेट कंट्रोल अवस्था में यूज किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं हाइड्रोपोनिक हरित गृह या हाइड्रोपोनिक ग्रीन हाउस। तो इस प्रकार का हरित गृह वनस्पतियों के बजाय मिट्टी में विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है, जिसमें पानी, पोषक तत्व और वायुमंडल की अच्छी तरह से संबंधित किया जाता है, जिसको मैंने पहले भी देखा था और यहाँ पर भी देख रहे हैं। वर्टिगो हाउस को भी हम लोगों ने देख लिया है, यहाँ पर भी देखेंगे। देखिए उपयोग के आधार पर और आकार के आधार पर और निर्माण के आधार पर तीनों में एक दो जो है वह कॉमन है। ठीक है, जिसमें से hydroponic green house, net green house और वर्टिगो ग्रीन हाउस। तो वर्टिगो ग्रीन हाउस क्या है? तो इस प्रकार का ग्रीन हाउस सीढ़ियों और ऊंचाइयों पर वनस्पतियों को विकसित करने के लिए डिजाइन किया जाता है, जिससे यथासंभव वनस्पतियों की उच्चतम उपयोगिता प्राप्त की जा सकती है। तो इसका निष्कर्ष क्या निकल कर आया कि इसका निष्कर्ष यह निकल कर आया कि इन प्रकार के हरित गृह निर्माणों में समय, बजट और वनस्पतिगत आवश्यकताओं का ध्यान रखना महत्वपूर्ण होता है, ताकि वनस्पतिगत उत्पादन को सुरक्षित और सफलतापूर्वक बढ़ाया जा, बढ़ावा दिया जा सके। ठीक है, तो यह था टाइप हम लोगों ने देखा, जिसमें हम लोगों ने देखा उपयोग के आधार पर, निर्माण के आधार पर और आकार के आधार पर। चलिए अब आगे देखेंगे plant response to green house environment. ठीक है, plants, plant response to green house environment, पौधों का हरित घर वातावरण के प्रति प्रतिक्रिया। तो पौधों का हरित घर वातावरण के प्रति प्रतिक्रिया विशेष तरीके से निम्नलिखित तरीकों से हो सकता है, जिसमें पहला है वानस्पतिक विकास। देखिए पॉइंट याद रखिएगा, plant response to green house environment, जो कि हम लोग अभी जो लेक्चर का टाइटल देखे थे उसमें था, क्या था title? Green house technology introduction, type of green house. तो टाइप ऑफ ग्रीन हाउस हम लोगों ने देख लिया। अब देखेंगे plant response to green house environment. ठीक है, तो plant response to green house environment, जिसमें पहला पॉइंट है वनस्पति विकास। हरित घर के अंदर के माहौल में तापमान, वायुमंडलीय और अन्य पैरामीटर्स को नियंत्रित किया जा सकता है, जिससे पौधे का विकास बढ़ जाता है। इसके परिणाम स्वरूप पौधे का उचित तरीके से प्राकृतिक प्रदर्शन होता है और वे जल, पोषण और प्रकृति की अन्य आवश्यकताओं को प्राप्त करने में सक्षम होते हैं। ठीक है, अगला पॉइंट है फलने और फूलने का समय। देखिए पॉइंट हेडिंग क्या है उसको याद रखिएगा। हेडिंग है कि plant response to green house environment, मतलब कहने का यह है कि जो पौधे हैं वह ग्रीन हाउस का जो वातावरण है उसमें क्या भूमिका निभाते हैं या क्या रिस्पांस देते हैं। ठीक है, तो फलने और फूलने का समय, तो हरित घर के अंदर के तरीकों से नियंत्रित माहौल के कारण पौधों का फलने और फूलने का समय नियंत्रित किया जा सकता है। इसके फलस्वरूप विनियमित बाजार में अच्छे मूल्यों में फल और फूल प्राप्त किए जा सकते हैं और उचित बाजार की मांग को भी पूरा किया जा सकता है। अगला पॉइंट देखते हैं।
रोग और कीट प्रबंधन। तो हरित घर के अंदर की निगरानी और नियंत्रण की सुविधाओं से पौधों को बाहरी परिपर्णता से आने वाले कीटों और रोगों से बचाया जा सकता है, ठीक है। हरित गृह के अंदर जो ग्रीन हाउस होता है उसके अंदर निगरानी और नियंत्रण की सुविधा से पौधों को बाहरी परिपर्णता से आने वाले कीटों और रोगों से बचाया जा सकता है। यह नियंत्रण पौधों के स्वस्थ और उत्पादक होने के लिए महत्वपूर्ण होता है। अगला पॉइंट है उचित जल संचालन। तो इसका क्या मतलब देखते हैं, तो हरित जल में जल संचालन को भी नियंत्रित किया जा सकता है। यह जल के उपयोग की अधिकता और पानी की बचत का साधन कर सकता है, जो जल संसाधन को संरक्षित कर संरक्षित रखने के लिए महत्वपूर्ण है। अगला पॉइंट है प्राकृतिक बाधाओं से सुरक्षा। तो हरित गृह में पौधों को प्राकृतिक आपदाओं और बाधाओं से सुरक्षित रखने की सुविधा होती है, जैसे तूफान, बर्फबारी से और भी अधिक बाधाओं से सुरक्षित रखने के लिए उसमें सुविधा होती है, किसमें, ग्रीन हाउस के अंदर। तो ये जो भी मैं बता रहा हूँ, ये मैं आप लोग बता रहा हूँ कि जो प्लांट होता है वह ग्रीन हाउस के वातावरण में अपना क्या रिस्पॉन्स देता है। आगे चलिए देखते हैं उचित फसल की प्राप्ति। तो हरित गृह प्रौद्योगिकी में वनस्पतियों को उचित फसल की प्राप्ति के लिए नियंत्रित किया जाता है, जिससे उचित रूप से संवाद की जा सकती है और फसल की मांग को भी पूरा किया जा सकता है, ठीक है। तो इसका निष्कर्ष क्या निकल कर आया, इसका निष्कर्ष यही निकल कर आ रहा है कि हरित गृह प्रौद्योगिकी पौधे के उत्पादन को बढ़ावा देने और व्यापारिक खेती को सुरक्षित और व्यावसायिक बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। इसके माध्यम से वनस्पतियों को उचित मौसम और पर्यावरण के तहत बनाया जा सकता है, जिससे उनका प्राकृतिक विकास और उत्पादन में सुधार हो सके, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला पॉइंट है सिलेबस के according planning and design of green house. तो हम लोगों ने सिलेबस में देखा था टाइटल में green house technology, introduction, type of green house, plant response to green house environment. उसके बाद अगला पॉइंट है इसमें planning and design of green house. तो हम लोग देखेंगे planning and design of green house. तो चलिए देखते हैं, मतलब प्लानिंग मतलब योजना और डिजाइन मतलब क्या है, बनाना मतलब कब बोल सकते हैं। तो योजना और उसको जो डिजाइन करने की क्या प्रोसेस, उसको हम लोग देखेंगे कि क्या क्या किया जाता है, उसकी योजना बनाने के बाद कैसे उसको डिजाइन किया जाता है, कैसे बनाया जाता है, इन्हीं सब के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे। तो हरित घर की योजना और डिजाइन करने का प्रक्रिया एक महत्वपूर्ण कदम है ताकि यह सही तरीके से काम कर सके और पौधों के लिए उपयुक्त आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके। निम्नलिखित है घर की योजना और डिजाइन करने का कुछ मुख्य कदम जो है वह निम्नलिखित है। चलिए देखते हैं क्या कदम है। इसमें पहला लोकेशन का चयन। देखिए हमें कहीं पर भी यदि ग्रीन हाउस का निर्माण करना है तो उसका पहले प्लानिंग बनाना है। प्लानिंग बनाने के बाद हम लोग को क्या क्या करना है उसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, लोकेशन का चयन करेंगे, साइट सिलेक्शन करेंगे। तो हरित गृह के लिए सबसे सही स्थान का चयन करें। यह सूर्य किरणों की उपलब्धता, जल स्रोत और वायुमंडल के लिए उपयुक्त होना चाहिए, ठीक है। तो हरित गृह के लिए ऐसे स्थान का चयन करना चाहिए जहाँ सूर्य किरणों की उपलब्धता, जल स्रोत और वायुमंडल के लिए उपयुक्त होना चाहिए। अगला पॉइंट है डिजाइन का चयन, ग्रीन हाउस डिजाइन। देखिए जो भी हमें डिजाइन चाहिए, किस आकार का डिजाइन चाहिए, जैसे कि मैंने आप लोग पहले बताया था कंस्ट्रक्शन के आधार पर, उपयोग के आधार पर और आकार के आधार पर। तो उस आधार पर हम लोग क्या करेंगे, एक चयन करेंगे डिजाइन। उसके पहले हम लोग को क्या करना पड़ेगा, डिजाइन को चयन करना पड़ेगा। तो अपने उद्देश्यों और आवश्यकताओं के आधार पर उचित हरित घर का चयन करें, जैसे कि स्टैंडर्ड हरित घर गृह, पॉली हाउस, हाइड्रोपोनिक्स, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं। देखिए मैं जो भी बता रहा हूँ आप लोग कहीं पर नहीं मिलेगा, आप लोग गूगल से भी सर्च कर सकते हैं, बुक में भी देख सकते हैं, इतना आसान आप लोगों को कहीं पर भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो घर के आकार और आयाम, green house size and dimensions, तो इसके आधार पर क्या करेंगे, उसके बाद देखिए हम लोग पहले क्या करेंगे, योजना बनाएंगे। योजना बनाने के बाद साइट का सिलेक्शन करेंगे, सिलेक्शन करने के बाद डिजाइन का सिलेक्शन करेंगे, डिजाइन सिलेक्शन करने के बाद ग्रीन हाउस का साइज और डायमेंशन देखेंगे, घर का आकार और आयाम देखेंगे। तो हरित घर के आकार और आयाम का निर्धारण करें जो आपके उद्देश्य और उपलब्ध जगहों के आधार पर किया जा सके। जैसे कि हम लोग को स्मॉल ग्रीन हाउस चाहिए, मीडियम चाहिए या लार्ज चाहिए, ठीक है। तो इस आधार पर हम लोग क्या करेंगे, अपना एक योजना बनाएंगे इसके लिए। उसके बाद क्या करेंगे, स्ट्रक्चर का चयन, स्ट्रक्चर सिलेक्शन करेंगे। तो हरित घर की स्ट्रक्चर का चयन करेंगे, जैसे कि मेटल का करेंगे बनाएंगे कि प्लास्टिक का कि ग्लास का बनाएंगे, तो इसका हम लोग क्या करेंगे, चयन करेंगे। इसके बाद क्या होगा, अस्थायी अस्थायीता और तापमान की नियंत्रण प्रणाली, stability and temperature control system. तो उसके बाद तापमान और नमी को अस्थायी रूप से नियंत्रित करने के लिए वायुमंडल तापक और ह्यूमिडिफायर जैसे प्रणालियों का यूज करेंगे। अगला पॉइंट है आपूर्ति प्रबंधन, सप्लाई मैनेजमेंट। पानी, खाद और कार्बन डाइऑक्साइड की नियंत्रित आपूर्ति की योजना बनाएंगे और इसका प्रबंधन करेंगे, ठीक है। अगला पॉइंट है पेस्ट कंट्रोल, ठीक है, पीड़क नियंत्रण। तो कीटों और बीमारियों से बचाव के लिए कीटनाशक प्रणाली का यूज करेंगे, जैसे कि प्राकृतिक प्रदूषण नियंत्रण प्रणाली का यूज हम लोग पहले पढ़े थे, वहाँ पर हम लोगों ने क्या बता, मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोग वहाँ पर बायोलॉजिकल कंट्रोल करेंगे, तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करेंगे, बायोलॉजिकल कंट्रोल की पहले व्यवस्था बनाएंगे। अगला पॉइंट है संवाद, वेंटिलेशन। तो हरित गृह में वायुमंडल को नियंत्रित करने के लिए वायुमंडलन प्रणाली का यूज करेंगे, जैसे जिससे कि पौधे को अच्छे से वायुमंडलित किया जा सके, मतलब अच्छा उनके अनुकूल वातावरण दिया जा सके। अगला ड्रेनेज प्रणाली, ड्रेनेज प्रणाली मतलब अच्छा ड्रेनेज प्रणाली का चयन करें ताकि अधिशेष पानी को सही तरीके से निष्कासित किया जा सके। ग्रीन हाउस के जहाँ पर हमें बनाना है वहाँ पर अच्छा ड्रेनेज प्रणाली होना चाहिए ताकि पानी को जो भी यूज वाला पानी नहीं उसको हम लोग बाहर आसानी से निकाल सकें। अगला पॉइंट है अभिप्राय और मॉनिटरिंग, फीडबैक एंड मॉनिटरिंग। तो हरित घर के प्रदर्शन को मॉनिटर और समाप्त करने के लिए सेंसर और मॉनिटरिंग प्रणालियों का यूज करें ताकि आप प्रतिस्पर्धा के साथ सुधार कर सकें, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
बजट और लागत की योजना, देखिए इतना सब करने के बाद आप लोग बजट बनाएं और लागत की योजना बनाएं। तो आपके प्रोजेक्ट के लिए एक बजट तैयार करें और लागतों की योजना बनाएं ताकि आप आर्थिक रूप से संवाद कर सकें, संवाद और लड़ सकें, आप लोग उसको उपयोग कर सकें। अगला विन्यास और उपकरण, लेआउट ऑफ एंड इक्विपमेंट। हरित गृह के लिए सही विन्यास और उपकरण का यूज करें जिससे कि पौधे को सही तरीके से पाट किया जा सके, मतलब उगाया जा सके और उनकी देखभाल किया जा सके। तो यह प्रोसेस था आप लोगों का, इसलिए planning and design of green house, green house के प्लानिंग के लिए और डिजाइन के लिए यह प्रोसेस था जो कि मैंने 12 पॉइंट में आप लोगों को बताया था और आसानी से आप लोगों को छोटा छोटा पॉइंट था समझ में भी आ गया होगा। तो इसका निष्कर्ष क्या निकल कर आया, इसका निष्कर्ष यह निकल कर आया कि हरित गृह की योजना और डिजाइन करने में इन निर्देशों का पालन करके आप एक सफल हरित गृह प्रौद्योगिकी प्रोजेक्ट की शुरुआत कर सकते हैं और ध्यानपूर्वक योजना बनाएं और अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए सही प्रणालियों का चयन करें। ठीक है, अगला पॉइंट है design criteria of green house for cooling and heating purpose, जो कि हम लोगों ने टाइटल में देखा था। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कूलिंग पर्पज। तो हरित घर को शीतलन के उद्देश्य से डिजाइन करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण मानकों का पालन किया जाता है ताकि पौधों को अधिक उचित तापमान और नमी प्रदान की जा सके। यहाँ हरित गृह को शीतलन के उद्देश्य से डिजाइन करते समय ध्यान, निम्न ध्यान रखने योग्य बातें हैं जिनको हम लोग देखेंगे, जिसमें पहला सनलाइट कंट्रोल। ठीक है, देखिए हम लोग कूलिंग पर्पज पढ़ रहे हैं, ठीक है, अभी हम लोग कूलिंग पर्पज पढ़ रहे हैं, इसके बाद हीटिंग पर्पज पढ़ेंगे। तो कूलिंग पर्पज पढ़ते हैं। इसका देखिए पूरा हेडिंग है design criteria of green house for cooling and heating purpose. तो हम लोग design criteria of green house for cooling purpose देख रहे हैं। तो जिसमें पहला देखेंगे कूलिंग पर्पज में सनलाइट कंट्रोल। तो शीतलन के लिए हरित गृह को, गृह की योजना में सूर्य प्रकाश को नियंत्रित करने के लिए विशेष विचार किया जाता है। सूर्य किरणों को कम करने और अधिकतम बचाने के लिए शूटर नेट, सेट नेट या अन्य बाधाओं का यूज किया जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट है हाइड्रोकूलर्स और फागर्स। हाइड्रोकूलर्स या इवापोरेटिव कूलिंग एंड फॉगर्स। तो हरित गृह में हाइड्रोकूलर्स और फागर्स का यूज करके प्रतिस्पर्धा को ठंडा और नम रखने के लिए वायुमंडलन को अस्थायी किया जा सकता है। ये पौधे को ठंडा रखने और वायुमंडलन को ठंडा करने में मदद करते हैं। अगला पॉइंट है नमी नियंत्रण, ह्यूमिडिटी कंट्रोल। तो शीतलन के लिए योजना में नमी की नियंत्रण प्रणाली का चयन किया जाता है, जैसे कि ह्यूमिडिफायर्स या वाइपोरेटिव कूलर्स, ताकि प्रतिस्पर्धा में अच्छा विकास हो सके। ठीक है, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, ह्यूमिडिटी कंट्रोल करते हैं। आगे चलिए देखते हैं। अगला पॉइंट है वायुमंडलन और वेंटिलेशन। तो शीतलन के लिए योजना में वायुमंडलन और वेंटिलेशन को अस्थायी करने के लिए विशेष प्रणालियों का यूज किया जाता है ताकि पौधे को उचित हवा मिल सके। अगला पॉइंट है ड्रेनेज प्रणाली। तो वाटर लॉगिंग को रोकने के लिए अच्छा ड्रेनेज प्रणाली डिजाइन करें ताकि अधिशेष पानी को सही तरीके से निष्कासित भी किया जा सके। अगला पॉइंट है अधिशेष गर्मी का प्रबंध। तो एक्सेस हीट मैनेजमेंट, तो गर्मियों में अधिशेष गर्मी को मतलब जो भी अधिक गर्मी है उसको कम करने के लिए शीतलन के लिए योजना में वायु कूलन और अन्य तापमान नियंत्रण प्रणाली का यूज किया जा सकता है। अगला पॉइंट है नॉइस एंड पॉल्यूशन कंट्रोल, ध्वनि और प्रदूषण नियंत्रण। तो ध्वनि और प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए उचित तरीकों का चयन करें ताकि पौधे को अधिक उचित माहौल मिले। अगला पॉइंट है आपूर्ति प्रबंधन या सप्लाई मैनेजमेंट। तो पानी, खाद्य और कार्बन डाइऑक्साइड की सही आपूर्ति की योजना बनाएँ और इनका प्रबंधन करें ताकि पौधे को ठंडा और नम रखा जा सके। तो हम लोगों ने कूलिंग पर्पज देखा, इसका निष्कर्ष क्या निकल कर आया? इसका निष्कर्ष ये निकल कर आया कि इन मानकों का पालन करने से आप एक हरित घर का डिजाइन कर सकते हैं जो पौधे को उचित तापमान और नमी प्रदान करेगा, जिससे उनकी प्रतिस्पर्धा में सुधार होगा। यह ध्यानपूर्वक डिजाइन के लिए महत्वपूर्ण होता है, खासकर शीतलन के क्षेत्र में, कूलिंग के क्षेत्र में। अब देखेंगे हीटिंग पर्पज, ठीक है, design criteria of green house for heating purpose. तो हरित घर का डिजाइन गर्मी प्रदान करने के उद्देश्य से किया जा सकता है ताकि वानस्पतिगत उत्पादन के लिए उचित तापमान और गर्मी के लिए सामर्थ्य प्रदान किया जा सके, जिसके लिए निम्नलिखित बातें ध्यान दीजिए, ध्यान देने वाली। इसमें पहला पॉइंट है तापमान नियंत्रण, टेम्परेचर कंट्रोल। तो हरित गृह का पहला मुख्य उद्देश्य है कि उचित तापमान का नियंत्रण करना, मतलब ऐसा नहीं है कि पूरा तापमान जो जितना भी सूर्य का प्रकाश है वह डायरेक्ट ग्रीन हाउस के अंदर चला जाए। यदि ऐसा चला जाएगा तो जिसमें जो पौधा है वह खराब हो सकता है। इसलिए क्या करेंगे, सबसे पहले तापमान का नियंत्रण करेंगे, टेम्परेचर कंट्रोल करेंगे। तो हरित घर का पहला मुख्य उद्देश्य उचित तापमान का नियंत्रण करना है। गर्मी को संरक्षित रखने के लिए उचित रूप से इंसुलेट किए गए स्थिति में हरित गृह का डिजाइन किया जाता है, जिसमें विशेष धातु की या प्लास्टिक स्क्रीनिंग और पानी की तादाद शामिल होती है, ठीक है, जिसमें विशेष धातु की या प्लास्टिक स्क्रीनिंग और पानी की तादाद शामिल होती है। मतलब इन सब विषय में लोग क्या करते हैं, तापमान को नियंत्रित करते हैं। आगे चलिए देखते हैं। अगला पॉइंट है सोलर गर्मी कलेक्टर्स, सोलर हीट कलेक्टर। हरित गृह के डिजाइन में सोलर गर्मी कलेक्टर का यूज किया जाता है, जो सूर्य की ऊर्जा को समय तक भंडारित करते हैं और घर के भीतर गर्मी प्रदान करते हैं, ठीक है। देखिए ये जो लगे होते हैं क्या करते हैं, सूर्य की जो भी उष्मा आती है उसको क्या करते हैं, कलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, उसको अंदर ग्रीन हाउस के अंदर भेजते हैं आराम, मतलब जितना उसको चाहिए उस हिसाब से, ठीक है। अगला पॉइंट है गर्मी संचयन और वितरण, हीट स्टोरेज एंड डिस्ट्रीब्यूशन। तो हरित घर का डिजाइन उचित गर्मी संचयन और वितरण की व्यवस्था के साथ होता है। इसमें गर्मी को अच्छी तरह से संचित करने और वनस्पतिगत उत्पादन क्षेत्रों में डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए उपकरण भी शामिल होते हैं, ठीक है। उपकरणों के द्वारा इनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। अगला पॉइंट है आपूर्ति और निर्गमन, सप्लाई एंड एग्जॉस्ट। तो हरित गृह का डिजाइन सही तरीके से आपूर्ति और निर्गमन प्रणाली के साथ होता है, जिससे गर्मी को नियंत्रित किया जा सकता है और बाकी वातावरण को प्राकृतिक तरीके से स्वच्छ भी किया जा सकता है।
अगला पॉइंट है गर्मी की स्रोत, हीट सोर्स। इसके बाद हरित गृह का डिजाइन गर्मी के स्रोत के रूप में सौर ऊर्जा, बायोमास, गैस या इलेक्ट्रिसिटी के साथ होता है, जो उचित गर्मी प्रदान करने में मदद करता है। अगला पॉइंट है तापमान निगरानी, टेम्परेचर मॉनिटरिंग। तो हरित गृह का डिजाइन तापमान की निगरानी के उपयोग उपकरणों के साथ होता है, जिससे तापमान को स्वचालित रूप से नियंत्रित किया जा सकता है और वनस्पति के उत्पादन की जानकारी भी प्राप्त की जा सकती है। अगला पॉइंट है गर्मी का सही वितरण, प्रॉपर हीट डिस्ट्रीब्यूशन। मतलब ऐसा नहीं कि कहीं पर अधिक गर्मी लग जाए तो वहाँ का पौधा खराब हो जाए, कहीं पर कम लगे तो इतना कम लगे कि पौधे को मिल ही नहीं पाए क्या विटामिन या सूर्य का प्रकाश, प्रकाश संश्लेषण तो कर नहीं पाएगा तो उसका जो है वृद्धि विकास नहीं होगा। तो गर्मी का सही वितरण होना चाहिए। तो गर्मी को वानस्पतिक उत्पादन क्षेत्र में सही रूप से वितरित करने के लिए उपयुक्त वितरण प्रणाली का यूज करना हमेशा महत्वपूर्ण होता है। अगला पॉइंट है बैकअप प्लान। तो हरित घर का डिजाइन असामयिक तापमान परिवर्तनों के खिलाफ सुरक्षित रहने के लिए बैकअप प्लान का हिस्सा होता है, जिसमें अतिरिक्त गर्मी प्रदान करने के लिए विभिन्न स्रोतों का यूज किया जाता है। ठीक है, तो हम लोगों ने देखा हीटिंग पर्पज। अब इसका उद्देश्य क्या निकल कर आया? इसका उद्देश्य ये निकल कर आया कि हरित घर का डिजाइन गर्मी प्रदान करने के लिए उपयुक्त तापमान और गर्मी की आवश्यकताओं के साथ होता है, ताकि वानस्पतिगत उत्पादन में वृद्धि हो सके और संरक्षित रूप से विकसित हो सके। ठीक है, तो हम लोग देखिए, हम लोग का सब्जेक्ट क्या है, हम लोगों का सब्जेक्ट ही Protected Cultivation. सबसे पहले बात जान लीजिए Protected Cultivation क्या होता है। ठीक है, Protected Cultivation एक ऐसी संरक्षित खेती एक ऐसी विधि है जिसमें ऐसा वातावरण तैयार किया जाता है जिसमें पौधों से अधिक उत्पादन किया जा सके और उसे कीटों, रोगों और अन्य शत्रुओं से मुक्त रखा जा सके। जिसके लिए हम लोगों ने ग्रीन हाउस, जिस, जिसके लिए हम लोग ग्रीन हाउस के बारे में पढ़ रहे हैं, ग्रीन हाउस के अंदर Protected Cultivation किया जाता है। तो यह लेक्चर आप लोगों को पहला उम्मीद करते हैं अच्छे से समझ में आ गया होगा और वीडियो भी काफी लंबा हो गया है। तो यदि आप लोग यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी जरूर कीजिएगा। और यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और यदि आप लोग को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और आप लोग मेरे साथ नोट्स बनाते चलिए। यदि आप लोग साथ में नोट्स बनाते चलेंगे तो आप लोग को अभी से याद होता चला जाएगा और एग्जाम के टाइम कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। एक बार मैं बताऊंगा उसको आप लोग एक बार पढ़ेंगे और एक बार में ही आप लोगों को अच्छे समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो धन्यवाद, जय हिंद।